इस भागदौड़ की ज़िंदगी में और वो भी इस कंप्यूटर युग में आज लोग यदि किताब लिख रहे हैं तो ये ज़रूर एक सवाल उठता है कि आप अपना जो शौक़ है लेखनी का यदि है तो उसे जारी रखना चाहिए, क्योंकि आजकल अमूमन कंप्यूटर में तमाम चीज़ें अवेलेबल होती हैं, लेकिन फिर भी लेखनी अपने आप में एक अलग रास्ता होता है, उसमें लोग अपने विचार देते हैं। तो आज हम बात करेंगे किताबों की। देखिए, यहाँ यहाँ टेबल में कई किताबें हैं और किताबों का जो शीर्षक है वो अलग-अलग है, लेकिन इन किताबों में आप देखेंगे तो एक एक पुस्तक है सीता के देश में राम। तो इस किताब के जो लेखक हैं डॉक्टर नीरज कुमार चतुर्वेदी, वो हमारे साथ हैं और इन्हीं से आज बात करेंगे कि आ, कैसे ये शौक़ आपको आया कि किताब लिखना चाहिए। सबसे पहले आप अपना पूरा परिचय दें।
हाँ जी, मेरा नाम हुआ नीरज कुमार चतुर्वेदी। पीएचडी किया तो डॉक्टरेट की डिग्री मिली और मेरा परिचय ये है कि Jharkhand की राजधानी रांची में पैदाइश हुई और यहीं का निवासी हूँ। एक सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक में अभी कार्यरत हूँ, मानव संसाधन विभाग में, और मानव संसाधन विभाग और औद्योगिक संबंध। तो यहाँ पर लोगों की तकलीफ़ ही हमारे पास आती है, तो शुरू से इसी से नाता रहा। तो आ, आप किसी चीज़ को जब लेके चलते हैं, तकलीफ़ को खास करके लेके चलते हैं, तो आप अपने लिए एक साथी खोजते हैं कि आप उसको किससे बयान कर सकें। लोग हमारे पास आते हैं अपनी तकलीफ़ लेके, लेकिन हम किसके पास जाएं? तो हमने उसको संचय करना शुरू किया कि लोगों की जो तकलीफ़ है, जो कठिनाइयाँ हैं, उसको हम कलमबद्ध करेंगे ताकि कल को वही एक निधि बने, कोई पढ़े तो उसको एक रास्ता मिले, क्योंकि हर किसी के पास हम नहीं पहुंच सकते। हम ऐसे आ, लोगों की काउंसलिंग भी करते हैं और तकरीबन इकतीस हज़ार लोगों की मैंने काउंसलिंग की है फ्री ऑफ कॉस्ट, उसका हम किसी से पैसा नहीं लेते। जो लोग तकलीफ़ में हैं, बच्चे जैसे पढ़ाई छोड़ रहे हैं, निराश हैं, तो उनकी हम काउंसलिंग करते हैं। हम अपने आप को साइंटिस्ट नहीं बोल सकते, लेकिन हम एक साथी के रूप में अपने आप को देखते हैं।
ये नीरज भाई, ये बताइए कि ऑफिस का काम, घर का काम और उस बीच में बाज़ारों में जाना, समाज में सामाजिक लोगों से मिलना, कैसे ये तालमेल बैठाते हैं कि हमें इस थीम पे किताबें लिखनी हैं, वो आइडियाज़ जो है वो कैसे मन में आता है?
हाँ, आ, ये सवाल हमारे ऑफिस में भी लोग करते हैं कि जो है आपके पास कितना टाइम मिलता है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि ऑफिस का काम छोड़ के आप किताब लिख रहे हैं। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। देखिए क्या हुआ कि सबसे पहली किताब जो मैंने लिखी थी कर्मे खेती कर्मे नार, आ, मुझे स्पॉन्डिलाइटिस की शिकायत हुई थी आ, ट्रेन से मैं गिर गया था बॉम्बे में और डेढ़ महीने करीब बिस्तर में रहा। तो उस दौरान ये किताब को हमने पूरा कर लिया। उसके बाद लिखते तो शुरू से थे बॉम्बे में पोस्टिंग थी छः साल रहे तो आप पैंतालीस एक घंटे एक तरफ़ जा रहे हैं ट्रेन से एक तरफ़ आ रहे हैं। तो लिखते लिखते वहाँ क्या हुआ कि दोस्त बनने लगे ट्रेन में, जहाँ पे पैर रखने के लिए जगह नहीं होती है, वहाँ लोग दूर से चिल्लाते थे, डॉक्टर साहब आइए, इस में आपका डिब्बे में जगह है। तो हम जाते समय लिखते थे और लौटते समय सुनाते थे। तो <laughs> उस समय करीब हज़ार के करीब रचनाएँ हो गई। फिर उनको काटते छाँटते पाँच सौ पे आई, लेकिन छपवाया नहीं कहीं। छपवाया बहुत बाद में। फिर उसके बाद जब कोरोना काल आया तो हमारे छोटे बहनोई वो गुजरे। माता जी को हमारे डायलिसिस की प्रॉब्लम हो गई तो हम फिर उनको बाद में थोड़ा अलग तरह की प्रॉब्लम होने लगी तो हम लोग प्रॉपर सोते नहीं थे घर में। तीन लोग तीमारदारी में रहते थे तो मैं देर रात तक जागता था। तो ऑफिस से जैसे साढ़े आठ, नौ बजे पहुँचे तो उसके बाद लिखना शुरू किए, एक बजे तक हम लिख रहे हैं। फिर हम सोने गए तो पिताजी उठे, फिर वो चार बजे सोए तो पत्नी उठी, इस तरह से लेखनी चलते रही। तो इससे एक अलग तरह की एनर्जी मिली। ये बात रही और क्या।
नीरज भाई ये बताइए कि ये इस किताब का जो आपने जो मतलब पंच लाइन बोले कर्म खेती कर्म नार, ये क्या मीनिंग है इसका?
देखिए, ये दो किताबें हैं, एक कर्मे खेती कर्मे नार और एक है कर्मे मिले हित दो चार। दोनों आनंद प्रकाशन कोलकाता ने छापी। इसका प्रचार नहीं करूँगा। ये एक पुरानी कहावत है। देखिए, आपको रिश्तेदार मिलते हैं, रिश्तेदार आपके जो खून से होते हैं वो रिश्तेदार होते हैं। नातेदार जिनसे आपका नाता है, जैसे हमारा और आपका नाता है, आप मेरा इंटरव्यू ले रहे हैं, मैं इंटरव्यू दे रहा हूँ। लेकिन हित एक अलग चीज़ होती है। हित वो होते हैं जैसे आप रास्ते में जा रहे हैं और आप बेहोश होकर गिर गए तो दो लोग आ गए आपको उठाने के लिए, उनसे आपका कोई नाता नहीं। बीस लोग देखे और नहीं आए और दो लोग उठ के चले आए, वो वैसे आदमी, वो हित। तो हमारे यहाँ पे खेती प्रधान प्रधान देश है हमारा शुरू से। तो हमारे यहाँ पे ये कहावत है कि कर्मे खेती कर्मे नार, मतलब खेती का मतलब संपत्ति। जैसा आप कर्म करेंगे वैसी खेती होगी, वैसी संपत्ति बनेगी। जैसा आप कर्म करेंगे वैसा आपको जीवन साथी मिलेगा। और कर्मे मिले हित दो चार, जैसा आप कर्म करेंगे वैसे ही आपको हित मिलेंगे। आपके पास बहुत संपत्ति है लेकिन आप किसी के लिए एक रुपया नहीं निकालते, आप किसी गरीब को देख के खुश होते हैं तो आपको नहीं मिलेगा कुछ भी। आप एक ऐसा गुमनाम मृत्यु को प्राप्त होंगे, अपने आप में घुल जाएंगे आप। तो यही इसी थीम पर ये उपन्यास एक के बाद दूसरा लिखा और ये रहा।
और इसके बाद एक और पुस्तक है वरुणा और अस्सी कहानियाँ अपनी सी, इस इसमें देख रहे हैं कि हमें लगता है कहानियों का संग्रह है। तो ये भी जानना चाहेंगे, जैसे आपने स्टार्ट किया है भैरवी, तो अलग-अलग शीर्षक से आपने चीज़ों को समेटा है इसमें अपने कलम के माध्यम से। और इस पुस, इस पुस्तक को यदि इस पुस्तक के बारे में बात करें तो क्या बताना चाहते हैं? यहाँ देख रहे हैं परिंदे के बारे में जिक्र है, समर्पण भी है, तो इसमें क्या आप बताने की कोशिश आपकी हुई?
आ, ये जो कथा संग्रह है ये शुरुआत में मैं इसका नाम रखना चाहता था रांची से बनारस। रांची से बनारस एक पुराना रास्ता है जिस पे बहुत सारे लोग चलते हैं, लेकिन फिर बाद में जब काशी का बहुत सारा अध्ययन किया तो बनारस जो है वो बना है वरुणा नदी और अस्सी घाट से, तो वरुणा और अस्सी, तो कहानियाँ अपनी सी, जो कहानियाँ आपकी मेरी खुद की हैं। इसमें जैसे आपने भैरवी की बात की तो वो झुमरी तलैया की एक लड़की की कहानी है जो अकेले संघर्ष करती है अपनी भाभी के लिए, अपना अपना परिवार चलाने के लिए। ओवर क्वालिफाइड एक ऐसे बच्चे की कहानी है जिसकी नौकरी लग जाती है लेकिन उसको नियुक्ति पत्र नहीं मिलता है। क्यों? क्योंकि उसका जो है कुछ कागजात पुलिस से और इससे होके नहीं आते, जहाँ पैसा खिलाने के बाद भी काम नहीं हो रहा है। नेपाल का एक लड़का है जो भारत में नौकरी करता है, उसकी कहानी है। तो ऐसी छोटी-छोटी बहुत सारी कहानियाँ जिनको मिला के वरुणा और अस्सी बनाया और लोगों का प्रतिसाद मिला अच्छा, लोगों ने पसंद किया और लोगों ने ना पसंद किया होता तो शायद हम एक के बाद दूसरी किताब छपवाने की हिम्मत ना कर पाते।
आ, मतलब इस पुस्तक में आपने जो सच्ची घटनाएं हैं उनको आपने कलमबद्ध किया है।
जी।
और एक एक किताब है सीता के देश में राम, और शीर्षक जो है काफ़ी हमें लगता है अट्रैक्टिव है।
जी।
सीता के देश में राम, अमूमन हम लोग मतलब भगवान राम कहते हैं, राम को प्रेरणा स्रोत मानते हैं, आदर्श पिता के तौर पे देखा जाता है। इसमें आपने जो कविताएं लिखी हैं, कविताओं के माध्यम से क्या बताने की कोशिश है?
आ, जी आ, ये एक्चुअल में प्रकाशक जो थे नीलम पब्लिकेशन, उनकी इच्छा थी कि राम मंदिर के समय में हम लोग कुछ ऐसी चीज़ें करें आ, जो कि सब चीज़ों से अलग हो। तो राम मंदिर की जब स्थापना हो रही थी तो हमारे पिताजी डॉक्टर के एन चतुर्वेदी, उन्होंने कहा कि यार एक बात बताओ कि राम राज्य में सीता का क्या हाल था। सीता तो जो है जंगल जंगल चली, उसके बाद लौटी तो फिर वनवास भेज दी गई और धरती से निकली धरती में समा गई। तो हमारे देश में जो सीता, जो बेटियां हैं, उनके लिए क्या? भगवान तो स्थापित हो गए, भगवान तो थे, मन में हैं, शुरू से भगवान में थे, भगवान कहीं जा नहीं रहे, वो सबके लिए हैं, राम किसी के बांटे हुए नहीं हैं। तो इसकी सिर्फ चार लाइनें सुनिए कि जो रखना है सुरक्षित बेटी को तो सीता के देश में राम चाहिए, जो रखना है सुरक्षित बेटी को तो सीता के देश में राम चाहिए, हर घर को होना होगा मंदिर और हर मंदिर में हनुमान चाहिए। जिसकी पत्नी है, जिसकी बेटी है, जिसकी भार्या है, जैसे पत्नी है मेरी, मेरी पत्नी को मेरे घर के बाकी सदस्य मेरे से छोटे जो हैं वो उनको हनुमान की तरह से देखें। मैं राम की तरह से न सिर्फ अपनी पत्नी और बाकी बच्चियों की, बाकी महिलाओं की रक्षा करूं, और सब ठीक है, सब करो, सारा पाप करो, लेकिन मन को मैला मत करो। एक जैसे एक आदमी को जीने का अधिकार है, वैसे ही एक औरत को जीने का अधिकार है। इन्हीं सारे भाव, अलग-अलग भाव, आ, हम ये नहीं कहेंगे कि भ्रष्टाचार पे हम उंगली उठाते हैं या किसी चीज़ पे हम करते हैं, लेकिन हमारा देश, हमारा समाज, एक जो भारतवंश है वो सबसे अलग है, वो किसी का बांटा हुआ नहीं है। और इसीलिए ये सारे भावों को इसमें इक्यावन कविताओं के माध्यम से डाला, क्योंकि कविताएं कई बार चार लाइनों में आप पूरी कहानी कह जाते हैं। तो सीता के देश में राम ही आई। इसके बाद दो किताबें और आईं, एक शब्दों का शिखर आई जो कि साझा काव्य संग्रह रहा, और एक अब की होली रामलला संग, वो भी आई। तो अब चूँकि राम जो है वो सर्वमान्य है, राम को हम धर्म से नहीं देखते। वैसे हुए लवकुश, उनकी पत्नी का तो जवाब नहीं, वो माता है। जगत पालनहार आप कह दें राम को, पिता हम किसी को नहीं मानते, लेकिन माता तो हम मानते हैं, और सीता हमारी माँ है। और ऐसे ही ये अभी नवरात्रि भी है, तो सभी को नवरात्रि की शुभकामनाएं भी।
तो ये देखिए, हमारे साथ डॉक्टर नीरज चतुर्वेदी जी से हमने बातचीत की और ये जो किताब है, ये जो पुस्तक है, इसमें जो शीर्षक है, शीर्षक को देखकर आप भी समझेंगे, क्योंकि आने वाले समय में अब हम लोग नवरात्रा में हैं और नवरात्रा की जब बात होती है तो बेटियों की बात होती है, नारी शक्ति की बात होती है, तो हमें नारी शक्ति का भी सम्मान करना है, बेटियों का भी सम्मान करना है। लेकिन समय मिले, समय निकाल कर पुस्तकों से भी दोस्ती करिए। समय मिले, शौक़ है लेखनी का, तो आप ज़रूर उसे कलमबद्ध करिए और अपने विचारों को और समाज में घटित घटनाओं को यदि पुस्तक के रूप में समावेश करेंगे तो वो आने वाले समय में तमाम लोगों के लिए एक आईना होगा। Samachar Plus के लिए कैमरामैन नवल के साथ अंजनी कुमार, रांची।